नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है हरीस और आप देख रहे हैं यह लेक्टोनी स्वर्मा तो दोस्तों मेरे पास बहुत भाई के कमेंट आये थे तो उन्होंने मेरे से कमेंट में कहा था कि सर जैसे आप 3 वोल्ट की led का रेजिस्टेंस बताते हैं सारे वोल्टेज के लिए कि वहा हमारी यह 1.2 और 1.5 से ही गिलो होती है अगर हम इससे ज़्यादा इसको बोल्टेज देते हैं तो यह खराब हो जाती है तो मेरे पास उन भाई का यही कोस्टन था कि सर्जव यह एलेड है इसके अंधर हम कौन सा रेजिस्टेंस यूज करें कितनी बोल्टेज पर जो हमारा य हम यहाँ यहाँ पर पांच वोल्ट आ रही है तो मैंने यहां इहाँ पर देखिए एक ए डा कलर की अलड की ले रखी है तो पांच वोल्ट से इस तो जलाने के लिए पर था रिक्लाने होinkा निकालता हूं और आपको इस LED को जो है ग्लो करके दिखाता हूं और यह देखिए यह जो LED है इसका positive और negative कोई सभी point आप कहीं पर भी लगा सकते हैं आप देखें यहां पर जो है इसके अंदर जो है की में सब्किर्बचर जीके अंदर जानी क्ल Rahya अब हम चौते हैं कि हमारी पास ईसको एसे सर्कीट में लगा जी सर्कीट नव फोल्ट है और इसी LED को लो करेंगे तो में यहां पर क्या करेंगे नव पहले हम यह सर्कीट के इंदर बना लेते हैं तो यहां पर देखिए 8V हो गई अब यहां पर 9V कर दी मैंने आप मपा मूंने को इन एक को नो जलाएंगेंगों तो हम यहां पर कॉन से रोगाएंगे हमारी सासो पचास ओंस तो यह सब्सक्राइब की लिखाएंगे और इससे जो हमारी इंठन नो बोल्ट से गिलो हो क्याकनों जुरूर दमाना क्योंकि मैं आगी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहूंगा और दोस्तों यह रजिस्टेंस का जो आपका पूरा पैकेच चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूगो वहां से जाके आप एलेडी और रजिस्टेंस परचेस कर सकत अब हम यहां पर कर देते हैं 12 बोल्ट एलेडी हमारी देखे वही है अब हम यहां पर 12 बोल्ट कर देते हैं तो यह देखे यहां पर हमारी हो गई 12 बोल्ट अब देखे 12 बोल्ट की बोल्टेज हो गई हमारी अब यहां पर हम जो रजिस्टेंस लगाएंगे वह लगाएंग गिलो देगी जो गिलो इस एलेडी का होता है यह देखिए अब देखिए हमने यह लगा दी आप देखें बारा बोल्ट एसके अंदर तो यह देखिए इसका गिलो देखिए अब भी वही गिलो एसके अंदर और हमारा रजिस्टेंस यहां पर हो गया 1.8 के यानिकि 1 1 के 8 तो इस तरीके से यह हो गया आप देखिए एलेडी में साइड में कर देता हूं तो हमारा बारा बोल्ट भी हो गया अब आ जाते हम 24 बोल्ट पर तो यहां पर मैं 24 बोल्ट कर लेता हूं इसके अंदर क्योंकि बहुत से भाई के पास 24 बोल्ट की सप्लाई होती है और वह एक एल इस फरेंड बॉल्ट के लिए अब देखिए इसको लगाता हूं और देखिए इसको लगाता हूं मैं और अब वही गिन लोई Charge चल रहा हुए हमारा और गलटी हो रही है तो इसको कर देता हूं मैं साइड अब भॉल्ट ले ले लेते हैं हमारी 36 वोल तो 30 वे पहले इसके अंदर कर लेता हूं और फिर आपको इस LED को गलो करके दिखाता हूं दोस्तों यह जो मोडूल में चला रहा हूं यह 40 बोल्ट तक इसके अंदर वोल्टेज हो जाती है तो 40 बोल्ट तक हम इसके अंदर कर सकते हैं 4 बोल्ट से तो यहां पर देखिए अभी 36 बोल्ट हो गया इस मोडूल के अंदर अब 36 बोल्ट जो है हम इसी LED को जलाएंगे तो यह तो देखिए दोस्तों अब हम इसी LED को जलाते हैं 36 बोल्ट से तो 36 बोल्ट के लिए हम तो देखे इसको भी हम इसी एलेडी को गुलो करेंगे वह भी 36 वोल्ट से आप यह देखिए तो देखे अब भी वही गिलो है और एलेडी हमारा चाथिस बोल्ट से जल रहा है तो दोस्तों देखा आपने कितने आसान तरीके से हमने सारी वोल्ट से एक एलेडी को जलाया और दोस्तों यहां पर जो है मेरा मानना यह कि आपके जो सारे डाउट हैं वह किलियर हो गए होंगे अब हम इस एलेटी को जलाएंगे 230 वोल्ट एसी से तो एसी के लिए हम रजिस्ट्रेंस लेंगे 56 के का तो यहां पर आप देखे 56 के का रजिस्ट्रेंस ले लेता हूं और इसारे सके लेकिन थोड़ा आराम से द्यान से लगाएं करिया इसके अंदर एसी लाइन के अंदर मैंने 56K का resistance लगा रखा है अब आपको यहां पर voltage भी में चेक करा देता हूं कि इस LED के अंदर जो voltage है वो कितना आ रहा है क्योंकि बहुत भाई मेरे को कमेंटर में बात में यह ना कहें कि सर इसके अंदर voltage कम था तो देखें यह multimeter है हमारा यह देखिए और इसको कर देता हूं मैं AC की range में और दोस्तों यह वाला जो resistance मैंने लगाया है इसको बहुत दिहान से LED को लगाएं क्योंकि यह AC line है हमेशा य मेरी यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है वीडियो को सेर करें और लाइक करें